नमस्कार प्रिय साथियों, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। हमारे चैनल Astro Abhi Chaturvedi में आप सभी का स्वागत है। मैं अभिषेक चौबे आज लेकर आया हूँ गुरुवार को जन्मे जातक का फलादेश। अगर आपके किसी का मतलब परिचय वाले का जन्म गुरुवार को हुआ है तब आप सुनने के लिए बड़े उत्सुक होंगे। उससे पहले मैं आपसे कहूँगा, अगर आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही हमारी वीडियो को लाइक कर लें, हो सके तो नोटिफिकेशन को बेल आइकन कर लें, जिससे कि हमारे आगे की जो वीडियो हो वह आपको सहज ही प्राप्त हो सके। चलिएगा हम बात करते हैं गुरुवार को जन्मे जातक कैसे होते हैं। गुरुवार सप्ताह का पांचवा दिन है। गुरुवार के स्वामी देवता देवगुरु बृहस्पति माने जाते हैं। गुरुवार को जन्मे लोगों पर बृहस्पति ग्रह का प्रभाव होता है। गुरुवार को जन्मे लोग बहुत ही बुद्धिमान और साहसी होते हैं। ये लोग किसी भी मुसीबत का सामना बहुत साहस और समझदारी से कर लेते हैं। इस दिन जन्मे लोगों से लोग बहुत जल्दी प्रभावित होते हैं। इनका व्यवहार अच्छा होने के कारण इनके दोस्त बहुत अच्छे और उनके प्रति समर्पित होते हैं। हर टाइम पे इनकी मदद भी करते रहते हैं अगर कभी ज़रूरत पड़ जाए तो। गुरुवार को जिन लोगों का जन्म होता है वे लोग सामान्य कद काठी, साफ रंग वाले और दिखने में बहुत आकर्षक होते हैं। इस दिन जन्मे जातक जातक जीवन को हमेशा बड़े उत्साह के साथ जीते हैं। ये लोग कल परसों की बात छोड़कर आज में भरोसा करते हैं। ये खुश मिजाजी इंसान होते हैं। गुरुवार को जन्मी स्त्रियां मानवता और ईश्वर के प्रति आस्थावान होती हैं। इस दिन जन्मी स्त्रियां या तो नए विचारों वाली होती हैं या फिर पुराने विचारों वाली होती हैं। धार्मिक प्रवृत्ति के होने के कारण ये लोग कभी किसी के लिए बुरा नहीं करते हैं, किसी को धोखा नहीं देते हैं। ये लोग कभी किसी दूसरे का हक नहीं मारते, बल्कि दूसरों की हमेशा मदद के लिए ये तत्पर रहते हैं। गुरुवार को जन्म लेने वाले जातक धनी, हर रूप से सक्षम एवं अच्छा भविष्य साथ लेकर चलने वाले बनते हैं। लेकिन कई बार ये लोग लालची और केवल अपने बारे में सोचने वाले भी होते हैं, किंतु समय के साथ किस प्रकार से दिमाग का इस्तेमाल करना है ये लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। गुरुवार के दिन जन्मे जातक अत्यधिक ज्ञानवान होते हैं, इनको विद्वान भी कहा जाता है, ठीक है। ऐसे जातक अपने जीवन में विशेष सम्मान प्राप्त करते हैं। ये अपने जीवन में मान सम्मान को सर्वाधिक महत्व देते हैं। इनकी दयालु प्रवृत्ति होती है तथा ये विश्वसनीय होते हैं विश्वसनीय होते हैं। ये सर्वप्रथम अपना तथा अपने परिवार का ध्यान देते हैं। ये प्रायः व्यसन मुक्त होते हैं।
इनका स्वास्थ्य उत्तम तथा काया तंदुरुस्त होती है। ये मीठा खाने के विशेष शौकीन होते हैं। इनके जीवन में अनेक विषम स्थितियाँ भी देखने को मिलती हैं, परंतु सकारात्मक सोच व संतुष्ट होने के कारण ये रोते चिल्लाते नहीं हैं, ये इनकी खासियत होती है। शिक्षा के प्रति इनका विशेष झुकाव रहता है। ये मार्गदर्शक के रूप में एक अच्छे मित्र बनते हैं, समाज सुधारक व उत्तम विचार वाले होते हैं। धार्मिक प्रवृत्ति इनको गलत मार्गों में जाने से रोकती है। धन इनके पास स्थिर रहता है, ठीक है, लेकिन एक कंजूस जैसे दिखते हैं। गुरुवार के दिन जन्मे जातक विश्वसनीय होते हैं। इनके प्रेम संबंध स्थिर होते हैं। इनका दाम्पत्य जीवन सुखमय रहता है। किन्हीं परिस्थितियों में संतान में बाधा होती है। पुरुषों की पत्नियां अधिक उम्र की हो सकती हैं, ठीक है। ये धार्मिक प्रवृत्ति के इंसान होते हैं। विष्णु भगवान के अवतारों के पूजक होते हैं। ऐसे जातकों के अंदर अहम की भावना अधिक होती है, जिसे नियंत्रण नियंत्रण करना अनिवार्य होता है। इनको इस पर ध्यान देना चाहिए, ठीक है। इनके चरित्र में दाग लगने का कारण इनका काम भावना को नियंत्रण नियंत्रण न कर पाना होता है। गुरुवार को दिन मतलब गुरुवार के दिन जन्मे लोग बहुत बुद्धिमान होते हैं, इसलिए ये लोग अपने रोजगार के क्षेत्र में जल्दी सफलता प्राप्त कर लेते हैं। बस थोड़ा मेहनत से ही ये लोग अपने कार्य में सफलता प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है। इनको मेहनत थोड़ी सी करनी पड़ती है। गुरुवार को जन्मे जातकों का करियर क्षेत्र धार्मिक नेता, धर्मगुरु, राजनीतिज्ञ, लेखक, प्रकाशक, न्यायाधीश, क्लर्क आदि में जल्दी सफलता प्राप्त होती है। इनको गुरुवार को जन्मे जातक अधिकतर इन्हीं क्षेत्रों में जल्दी सफलता प्राप्त कर लेते हैं। न्यायाधीश, ज्योतिषी, ब्राह्मण, धर्मगुरु, शिक्षक, संन्यासी, सुनार, शिक्षा शिक्षा से संबंधित किताबों का मतलब व्यापार, धार्मिक पुस्तकों और चित्रों का व्यापार, सामाजिक संगठनों, धन कोष की देखरेख करने वाले कैशियर आदि संबंधित काम करते हैं ऐसे लोग। गुरुवार को जन्मे लोग प्यार के प्रति थोड़ा सोच समझ कर फैसले लेते हैं। ये लोग जिससे भी प्यार करते हैं उनके साथ हमेशा निभाते हैं। इस दिन जन्मे लोगों का वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा व्यतीत होता है और इन्हें बहुत सुंदर और अच्छा जीवन साथी मिलता है। गुरुवार को जन्मी स्त्रियां सभ्य और शालीन जीवन साथी की आशा करती हैं। सामान्यतः इन्हें ऐसा ही जीवन साथी मिलता है। कई बार इस दिन जन्मी स्त्रियां जल्दीबाजी में शादी का फैसला ले लेती हैं, जिनकी वजह से इन्हें बाद में पछतावा भी होता है। गुरुवार को जन्मे जातकों को लीवर, शारीरिक कमजोरी, खून की कमी, हृदय रोग, मोटापा आदि बीमारियों का सामना करना पड़ पड़ सकता है। इसलिए अपनी सेहत पर हमेशा ध्यान दें। गुरुवार के दिन जन्मे जातक अधिकतर स्वस्थ होते हैं, इन्हें रोग कम ही होते हैं। मोटापा, शुगर, उदर वायु, कफ, सूजन, फेफड़ों के रोग मुख्यतः परेशान इनको करते रहते हैं। गुरुवार को जन्मे लोग किसी भी कार्य को सोच समझ कर करें और जल्दबाजी में कोई भी फैसला ना लें, इससे इनको नुकसान भी हो सकता है। अगर आप किसी कार्य को कर रहे हैं तो पहले अच्छे से सभी से उसके बारे में पूछ लें, मतलब जानकारी कर लें, ठीक है। उस उसके बाद ही उस कार्य को करें। और हमेशा मंदिर के पुजारी बुजुर्गों का आशीर्वाद लेते रहें और इससे आपको बहुत लाभ प्राप्त होगा। अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी हो कमेंट करें, कमेंट में राधे राधे या फिर आप जो भी बोलते हो जय माता दी जय माई की वो भी लिख सकते हैं। अगर आप ज्योतिष से संबंधित कोई जानकारी चाहते हैं, कुंडली विश्लेषण करवाना चाहते हैं, तब भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा संपर्क सूत्र जो है वो डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से ले सकते हैं। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे।